Hello students, तो स्टूडेंट जैसा आप लोग KVS का एग्ज़ाम आपके सामने आ चुका है, अभी भी काफ़ी स्टूडेंट्स को एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है कि सर इसमें NEGATIVE MARKING है या नहीं है। तो इस इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आपके एक कन्फ्यूज़न को दूर करना चाहूँगा कि जो आप लोगों का लास्ट टाइम तक 2018 तक KVS का एग्जामिनेशन रहा है, बहुत अच्छी बात रही है कि एग्जामिनेशन में कोई भी NEGATIVE MARKING नहीं थी। मतलब आप अगर क्वेश्चन को गलत भी करते हैं तो उसके लिए आपका कोई मार्क नहीं कटता था। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन इस बार के लिए अभी कुछ ऐसा नहीं है। इस बात को ध्यान से सुने जिस बात को मैं कह रहा हूँ कि 2018 तक कोई NEGATIVE MARKING नहीं थी, और इस बार अभी तक ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है कि आपकी NEGATIVE MARKING नहीं होगी। मोस्ट प्रोबेबल इस बार भी है कि नो NEGATIVE MARKING नहीं होगी। ये चीज़ क्लियर होगी जैसे ही हमारा एडमिट कार्ड या फिर एग्जामिनेशन हॉल में जो हमें बुकलेट मिलने वाली है, ऑफलाइन पेपर है, उसके फ्रंट पेज पर ही, क्योंकि 2018 के पेपर के फ्रंट पेज पर ही ये बात लिखी हुई थी कि there is no NEGATIVE MARKING for any question, ठीक है, या एनी रॉन्ग क्वेश्चन। उस समय तक नहीं था, तो इस बार होगी या ना होगी इस संदेह को अपने दिल में, इस दिमाग में ना रखें। आप अपनी तैयारी को प्रॉपर करते रहें, जो भी इंफॉर्मेशन ऑफिशियल आएगी उसी के अकॉर्डिंग चलना है। हमें या तो एडमिट कार्ड में या तो बुकलेट में प्रॉपर मेंशन करके देगा कि हमारे एग्जाम में NEGATIVE MARKING है या नहीं है, तो वो चीज़ हमें वहीं पर ध्यान से पढ़नी है। अभी से ये मत लेकर चलिएगा कि मैं तो तुक्के मारकर आ जाऊंगा, क्वेश्चन करके आ, आ जाऊंगा या छोड़कर आ जाऊंगा, बिल्कुल नहीं। जब तक ऑफिशियल कोई इंस्ट्रक्शन हमें नहीं मिलता है तब तक आप नॉर्मल माइंडसेट यही रखें कि NEGATIVE MARKING है, और उसी के हिसाब से हर एक नंबर को अपना बचाकर चलना है, हर एक क्वेश्चन को अच्छे से लेकर चलना है। कंफ्यूज नहीं होना है कि NEGATIVE MARKING है या नहीं है। ये हमारे एडमिट कार्ड आने के बाद, नहीं तो जिस दिन एग्जामिनेशन होगा बुकलेट का फ्रंट पेज हमें ध्यान से पढ़ना, वो हमें क्लियर कर देगा कि एग्जाम में NEGATIVE MARKING है या फिर नहीं है। ठीक है, तो इस इंफॉर्मेशन के साथ अच्छे से तैयारी करते रहें, पॉजिटिविटी के साथ रिवाइज करते रहें चीज़ों को। कोशिश करें अब नई चीज़ ना उठाएं, जितना आपने पुराना पढ़ा है उसे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करें। इसी के साथ ऑल the best आप लोगों को एग्जाम के लिए। Thank you student.